એकાગ્રતા મેળવા માટે ધ્યાની આવશકતા હોયે છે દેનંદીન જીવનમાં ધ્યની આવશકતા હોયે જે અને फिश्यों पर केंद्रित करवा हमा आवे छे औने एटला माटे ए ध्यान करता हुदध करता ठोल्डु वधार्य स्तरण अन्दत करो clever अने ए वधू कठी ने टला माटे बने चे कारण के जेम आपड़े बात करी कटोप निश्रद मा जेम कहे चे परांची खानी व्यत्रणत स्वयम्भू परांग पश्चती नांतर आत्मन कष्चित धीरह प्रत्य गमानम इक्षत आवरत्त चक्षू आवरतत्त तो इच्छन अने टला माटे बाहियो विश्वयो पर मनने एकागर करवू कईक बधू कईक ओचू कटीन होये चे बधू सरल होये चे पन मनने ध्यानमा परववानों अर्थ चे मनने पोताना अंदर निविष्ट करवू बाहार नी दिशात्रपती अंदर नी तरफ ले जावू आने एक वदू कटीन बनी जाई चे तो आ जे सभावतीज बन बहाई जाए चे सभावतीज चन्चड चे हजारो जनुमना संस्कार खराब चे अंदर केवी जात Cafat만 संस्कार पड़्या चे ए बधाने रहता अं मनने ध्यानमा निविष्ट करवू इस्भावताज कटीन बनी जाए च वुआ एक साथइन च्तिति लगबाच दरएक नी आज स्थिति होए छे ऐटल आम इले पेलेů अपने में बहने रचेंदक नी भैरिय ए आपड़ा ध्याननी ध्याननों अभ्यास करवामा अत्यन्त आवश्यक अंग बनी जाये छे। सुफी संत जुनेद आने चोर्नी वार्ता द्वारा पण आपड़े एने समझवानों प्रेत्न कर्यों होतो। अने ए पच्छी आपड़े ध्यानना विभिन प्रकारोनी चर्चा करी होती। ध्यानना जे विभिन महत्वना आपड़ी माटेना जे लाभो एमानी चर्चा आपड़े करी होती। कि एकाग्रता बक्षे छे, मनने शांती अर्पे छे, अमरत्त तरफ लई जाये छे, परमात्माना दर्शन करावे छे अने क्वांटम जंप नी वाद करी हैती सुपर कॉंशिस स्टेज मा आपड़ने लई जाये छे, एन्ट्रोपी लॉस नी वाद करी हैती केविरित आपड़ने दिर्गायू जीवन बक्षे छे, मानसिक तणावो थी आपड़ने मुक्तिय पावे छे, अने एक वधू काम करे आपड़ने मन पर ना नियंत्रण नी दिशा तरफ आगल बधारी जाये छे, वेर नी भावना केविरित शमी जाये छे, एन्ट मने केविर प्रशान्ती अरपे छे, भगवान महविर ना उधान द्वार आपड़े जोवानों प्रेत्न करे होतो, अने केविरित एक पापी प आलमेकी बनेगियो तेनी बारता आपड़े जोई, आने एक मानसिक तणाव माथे दूर करीने केटला लोकों ने अमरत्तो बक्षे छे, एक ध्यान द्वारा प्रगाल प्रशान्ती अपावी ने मेदम कालवे ना उधान द्वार आपड़े एक जोवानों प्रेत्न करे होतो मननों नियंत्राण आपला दैनन दिन जीवन मां अत्येंत महत्तो नुबनी जाये छे, थोड़ा दिवसो पहला नीज बात छे, एक विद्यार्थी मारी पासे आव्यो, इंजिनेरिंग स्टूडेंट महराष्ट नो, महराष्ट मां भणे चे चे यह यानोज, अने एने आव मतानी वितक कता कए, कि 10 मा ध्रोण सुदी खुब सारन नंबर मलता हता, 12 मा ध्रोण नी परिक्षा आपती वक्ते, मन विचलित थाई गियू, अने पच्ची ए बार मामा फेल थे हो, बीजिवा ट्राई करी, बहु उचा नंबर मल्या, एटले पच्छी, पन इंजिनेरिंग करवानी बहु इच्छा आती, माता पितानी पन खुब इच्छा के, दिकरों इंजिनेर बने, एटला माटे महराष्ट माँ डोनेशन अपावी, आने एड्मिशन करिऊ, एड्मिशन तो थाई गियू, पन पास्त थो करू पड़ से, परिक्षा आवे चे, परिक्षा माटे भणूँ पड़े, भणूँ मामा ध्यान न थी लागतू, तो शू करू, मन चित बेस तूज न थी, तोड़ा कूपायों कहा, पन वाच्चित करवाती खवर पड़ी के, आमा कहीं वड़वानू न थी, पचि मैं कहिँ जो, तारे जो समस्यानू समाधान जोईतू होशे, त तो खरे खरो, तो अने समस्या शूचे, पूरे पूरी तारे वितक कथा के भी पड़चे, और त्यारे पचिए इने कहिँ, कि हाँ, एक विशेश व्यक्ती तरफ एनू आ सकती जो, और ए व्यक्ती नू चिंतन सदा एने पासे आवे जो, पचिए बाकी बदा एक अग्रता अने ध्यानना नियमों कोरे राखी जाएचे, गमे इटला तमे नियम करो, तमे सवार ना वेला पन उठो माल लियो, सवार न ब्राह्मा मुर्त में उठी गया आपने वाद करे थी, कि नियमी जीवन पन जीवो, और तमे जितला जितला अपने उपाय बताया, बदा उपाय पन सवार न था से, पांच वागे उठी ने पने ज परी चोपडी मा ते व्यक्ति नुझ चित्रा आऊशे, भणवानू तो फिजिस, केमेस्टि, मैथमेटिस्टा आऊशे नियमा, तो ज्यां सुधी मन पर नियंत्रन नहीं आवे, अवे तो एक मातर उपाय चे, मन पर निय नियंत्रन लावी, जो आऊशे, तो आ व्यक्ति तरफ निया सकती दूर करी ने भणवामा चित्त लगाड़ी शक्षे, मन पर नियंत्रन के विरीत आवे, आ एक दिवस निवात न थी, अन्ने आ मनना नियंत्रन माटे ध्यान सर्वस्टिस्ट उपाये चे, स्वामी शिवान नंजी महाराज, महापुरुष महाराज, रामकिष्ट मत मीशन ना बीजा अध्यक्ष, एमने एक युओ क्यावी ने कही होतु, क्यावी नी ते एमनी पनाज समस्य हाती, विशेक्ष, कोई विशेमा येनू मन जत्तो होतु, आने कोई पन रिते ते पोताना मन ने एकाग्र नतो करी शक्तो, त्यारे शिवा नंजी महाराजे कही होतु, अनिच्छित वस्तुमा जयरे मन जाये छे, खराब विचाड़ो तरफ मन वडे छे, एना मते नो सुन्दर उपाई, सर्वस्टेस्ट अने सरल्तम उपाई, सर्वस्टेस्ट अने सरल्तम उपाई छे, प्रभून नियंत्रन करवानो, खराब विचारों थी पोताना मन माधी खराब विचारों दूर करवानो, सर्वस्चेस्ट अने सरल्तम उपाये छे, प्रभुनु नाम, प्रभुनु ध्यान, अने आ एक्स्पेरिमेंटेद अन वेरिफाइड, केटला है में कया, अने पची ये विद्यार पावे छे, धीरे-धीरे आपने अनिच्चित वस्थुमा जे मन होये छे, तेमाथी दूर करीने, आपने एकाग्रता बक्षे छे, आपना जीवन माँ पन साफल लिया पावे छे, अने एटला माटे ध्याननों महत्त थाई जाये छे, एकाग्रता नी साथे-साथे, एक गमे ते व्यक्ति, पोताना देन्दनी जीवन नी सफल ता माटे, आणे आध्यात्मिक साधक माटे तो अत्यन्त आवश्यक छे, ध्याननी थोड़ी चर्चा, ध्याननों थोड़ो अभ्यास, तो ध्यानना आपने प्रकारों जोया हता, ध्याननी व्याख्या आपने जोयी, कि के पतनजली कहेचे, देश बंदस, चित्तस्य धारना, अने तत्र प्रत्य एक तानता ध्यानम। आज ये प्रत्य नी एक तानता ATUNS नाम ध्यान चे, जारे चित्त ने बांधी देव 망ावेचे एक देश नी सीमामा, त्यारे एनू नाम ध्याना। अणने एज धालना जयर प्रगाड बनेचे, जयर प्रत्य तरफ एक तान थई जाएचे ध्यान, मन, प्रत्य तरफ वारमवार दोडेचे, त्यारे एनू नाम ध्यान चे, प्रत्य अटले आपने जहें कही होतु, आपनी धे वस्तु, जे विशे तरफ आपने ध्यान करवा योग नी भाशा मां कहे चे प्रत्ते, और अप्रत्ते क्योँ होई शेके? प्रत्ते गमेत दे होई शेके, आपने जो प्रत्ते चूटु होए पोता ना ध्यान माठे, तो कहे चे के जोती, सूर्य, पुष्प वगेरे स्थूड पदार्थोती मांडी ने घंटा ध्वनी, मंत्र, सूख, दूख, करुणा, दया वगेरे शुक्ष्म भावो सुधी आ बद्या प्रत्ते चे जेने जेमा रस होई ए प्रत्ते मा ए प्रत्ते पर ध्यान करे अने विभूती पाद मा पतंजली राज्योग मा, स्वामी विवेकान न राज्योग मा पतंजली योक्षित्र न पुरु ट्रांस्लेशन, पुरु अनुभाद आ पेलो छे, भाशांतर आ पेलो छे अने एमा विभूती पादमा पतंजली विभिन्न प्रकारना ध्यानोंनु वल्नन करेशें। ध्यान, समाधी अने धार्णा आ त्रण ने उच्चांग कैवामावेचे। अस्टांग योगना ए त्रण उच्च भावो, छिल्ला त्रण भावो अने आ त्रणे ने मलीने संयम कै जे व्यक्ति धार्णा ध्यान अने समाधी ए त्रणे ने मलीने कोई एक वस्तु पर ध्यान करेशें, त्यारे एने संयम कैवामावेचे। आवो संयम एटले के ध्यार्णा ध्यान अने समाधी जारे विभिन्न वस्तु पर करवामावेचे, त्यारे विभिन्न प्रकारना प बढ योगी मां आवी जाये छे। संयम करवाती एटले के धालना ध्यान समाधी आत्रणे वस्तुओने जे एकागर करवाती हाथी तता बिजाओना बढ पर संयम करवाती तेमनू बढ योगी में आवी जाये छे। जड़हलती जोती पर संयम करवाती शुक्ष्म द्रुष्टिती अगोचर और दूर रहली वस्तुओनू ग्नान थाये छे। सूरिय पर संयम करवाती जहतनू ग्नान मले छे। चंद्र पर संयम करवाती तारा मंडल नू ग्नान थाये छे। धुरू तारा पर संयम करवाती ता सिध्धियों आमा वर्णन करेलू छे पण आमा पतंजली पोतेपन कहे चे कि आ सिध्धियों थी दूर रहेवू अन्य श्री रामकृष्णा ने स्वामी विवेकानन तो खुबज आना माटे सतर क्रहवा माटे कहेता कारण के आटली उची स्थिती मेडवी एब बहुज कठीन छे के जायरे धालना ध्यान अने समाधी आ त्रणे वस्तु ओपर मन एकाग्र थाई जाए त्रणे ने हासल करीले तो अत्यांत उच्च स्थिती छे यम, नियम, प्रत्याहार, आसन, प्राणायाम आ बद्धू कर्या पच्ची नी आ स्थिती छे आने आट्टी मुची स्थिती पहुंचा पच्ची जो मन आ सिध्यों मा अटवाई जाये तो जाने के उपर थी पाच्चु ए योगिनू नीचे पतन थाई छे एटला माटे सिध्यों थी अत्तिनत सावचेत रहवानू छी रामकृष्ण स्वामी विवेकान बन्ने कहे चे स्वामी विवेकान नी परिक्षा करी ती रामकृष्ण देवे कि जो मारी पासे ती आ योग विद्ध्या करवा थी घणी सिध्यों हासल थेई चे तो में विचार करेओ छे के हुँ तैने आ बदू ग्णान आपिदेश एना थी तने घणी सिध्यों मल से अने त्यारे नरेन ना त्यारे कॉलिन विद्यार थी कहे चे के सु आ बदू ग्णान मेडवा थी मने परमात्माना दर्शन थाशे तो रामकृष्ण कहे चे ना परम परमात्माना दर्शन करी लेवा देओ पेला मने मारू जीवन नू धे हासल करी लेवा देओ पच्छी हुँ जे जगत नू कल्यान सुचे पसे समझी शकिस आने पच्छी करी स्माटे आसलिद्यों तमारी पस रहेवा देओ रामकृष्ण देओ अत्यंत प्रसनत है जो भाई बिजनेस करवा मागे छे शेर बजार नू बिजनेस यहने बस एमाज इंट्रेस्ट छे ठीक छे तो बनने भाग पएड़ा ताने के मारे तो पईसा वगर जोता ना थी हुँ तो जाऊश वियोग रोड़ने आने आनी पासे थोड़ाक पईसा जे मुडी हती भाई अने योग साध्ना करी चाल नदीने पासे गया अने पेला भाई तरतज नदी पर चालवा मंडी गयो अने पेले पार कोचे गयो त्या थी इसारव करवा मंडी गयो बिजा भाई ये तर्तज एक नाव वड़ाने बेपईसा अपया बेठो एपर पेरिपार पचे गियो कि भाई बहुत दुख थे यूँ बहुत दुख थे यूँ अरररर जे काम हुँ बेपईसा में करी सकूँ चूँ एक काम मलते थे बार वरस गुमावया सिद्धिं में मारी तो 200 करोड़ इंकम थेगे जैए this पंट ते तो जे कमाई खे पllesसा सरों करी ओत तो इस सिद्धिनी कीमत के टली 2 euro जे नदिने हुँ वहान द्वारा पार करेशे कुछ बेपईसा देने ए नदिने पार करवा माटते ए शिद्धी सिखवा माटते ने बार वर्स्ते गुमावी दिदा कहवानों अर्थ ए छे कि गमे इटली मुटी सिद्धी होई तो अंतिम लक्ष शुचे अंतिम लक्ष योग सिद्धी न थाई तो पची ये सिद्धिवा नी कई किमत न थी आने विजातने बीजी वार्ता कहे चे रामकष्ण देव एक एविडित एक व्यक्तिये सिद्धी हासल करी अने एने गुमान थेगी माने तो खुब सिद्धी थाई चे अने त्यारे इश्वर एनी पासे आव ओनना वेश्मा अने के शेँछे भई ते आत्लू भदू करीयों चे अना सामल लिजे हान हने खुब सिद्धी चे खरे खर सुशु शी शीद्धी चे अरे तम्हेग्योएं शीद्धी चे जब बताऊ हया हथी मारी शेको अरो हमसे मारी शेको अरे ट्ले अच्छा, तम्हें मार्य तो खरो, पड़ेनी जीवाली शको खरा? आरे वो भी हो सकता है, यह उसके हैं, तम्हें आपको शिवाली पंद भागो पोटानी मृत्ति पर विजय मिलव्यों छे? आ हाथी मर्यो और हाथी जूतो थे अमा तमारूसु थे भगवान एम करीने भगवान अंतरद्यान थे गिया त्यारे योगें थे अरे आतो कोई बीजू कई आवियो तु वेश परीवतन करीने वाद तो साची शे अमारूसु थे यू मनेसु अमरत्व मड़ियो, मेसु मृत्यु पर विजय मेडव्यो, आसिध्यो प्राप्त करी ने? नहीं, नहीं, तो आसिध्यो फक्त घणा लोक आ राजयोग पुस्ताक वाचे छे खुब, कि हमारे सौथी वदर पुस्ताकम ने राजयोग गमे छे, और अमारे राजयोग नी गुरुना व्यक्तिगत मार्द्रशन सिवाई आ राजयोग नी साधना करवी नहीं नहीं तो भयंकर फोल निवड़ी शके चे केटला है लोको ना माता चस्की गया चे खारण के एना माते ना जे प्रात्मिक सोपानों जे बराबर न करया हुए यह नियम न पाड़या हुए और एकदम ती जो आ साधना मा कोदी पड़े और व्यक्तिगत मार्द्रशन न हुए तो केटला है लोको आ रिते आडे रस्ते जाये चे का सिध्यों मातवाई जाये चे अने का सिध्यों नी पेलाज होतानों मानसिक संतुलन गुमावी बेसे चे मेंटल हस्पिटल एटला माते खुब सावधान रहवानू राज्योगनी साधना बहुस सरस लागे चे बधु जैर्या सामबडी चे आओ आवी सिधी थाई जाये को कोई ना मनमा सु थाईरु चे जानीलियो बुद्धू सामबडवामा एट्टू बुद्धू जवाच्वामा एट्टू आनन्द आवे चे पन एने हासल करवामा एक मोटी कीमत देवी पड़े चे अने हासल करवा जता जो व्यक्तिगत मार्दर्शन नौहई गुरुनू त गणिवार मानसिक संतुलन खोवाई बेशे चे अने एम छता पन जो पोजी पन गया तो आ सिध्यों माटवाई जाई चे ने जीवन नू जे मुख्य धे चे ए भुलाई जाई चे एकला माटे श्री रामकृष्ण विवेकानन आ सिध्यों थे दूर व्यानों प्रयातने करत त्रीजों ध्यान खे छे सप्न माज अनुभावतेया होई अथ्वा तो निद्रा अवस्था मा ज अनुभावतेया होई इना परNow ध्यान तो कहें चे प्तन्जली विशो कावाँ जोती शमती अथ्वा शोक मात्रति पर एवी जोतीनु ध्यान करवाती पुण समाधी समाधी चे श्वामी विवेकाने नी व्याख्या करता कहे चे औबblyजा एक प्रकानी समाधी चे रिदैनी कमल रुपे कल्पना करो ते नी पाखडिव निचे धालेली चे ते नी वच्माथेदी ये शुशुमना जाये चे हवे स्वासने अंदर खेचो antee स्वासने बहार काट् उर्द्व गुमी थईव चे अने कमर नी अंदर जटहलती जोत चे ए जोत पर ध्यान करो। एमनु चित्त चे वीत राग थे वीचे, कोई पन जातनो राग एमना थी, राग देश न थी, राग देश ती पर थेया चे, तो एमना चित्त पर ध्यांदर वा थी, पड़ एवा महापुर्शों मणवा मुस्केल, जे उँ होए, तो इश्वर ने पन, एश्वर ना चित्त मा पन अपने ध्यान करी शके, स्वामे जी कहे चे, जेना प्रत्य तमने पुझी बाह होए, जेने तमें संपून वीत्राग थेला जानता हो, तेवा कोई पवित्र पूरुष, कोई संत महात्मानों विचार करो, आने तेना पवित्र रिदेनू चिंतन करो, ए रिदे अना सक्त रिद बन्यू छे, तमें तेना पर ध्यान करो, ए थी मन शांत थाशे, जो ए न बने तो बीजो एक ध्यानों प्रकार आ रहे हो, आने ये चे, स्वप्न, निद्रा, ग्नान, आलंबनम वा, अत्वा स्वप्नमा जे ग्नान आवे चे, तेना पर ध्यान करवा थी, एटले के, क अवानी अंदर थीने संगीत, लहरा तू आवे, आउतू तू ते सामणी रहे हो छे, पोते ए स्वप्ना मा आननद में अवस्था मा रहे लो छे, और जारे ते जागी उठे छे, ते ए स्वप्ने तेना पर घणी उन्ली असर मुकी जाए छे, ए स्वप्नाने साचू मानो, अने तेना पर ध्यान करो, जो तमें ते न करी शको, तो तमने पसंद पड़े, ये कोई पन पवित्र पदार्थ पर ध्यान करो. तो आ विभिन प्रकारना विकल्पो, पतंजली बतावे छे, पताना ए राज्योग मा, अने आविरीते महापुर्शनु ध्यान, विश्योका जोती नुद्यान, सपना अथा निद्रामा प्राप्त ग्नान नुँ आश्राई करेलू ध्यान, ए सिवाए विभूति पादमा आप जिन द्यान, गूण द्यान, अने स्वरूप ल् Buddhyान, आविश्यी नी चर्चा आपणे पची करियेछे, ए सिवाए एक चे वेदांत सिध्धानतो पर आधारित ध्यान, वेदांत ना चिद्धानतो चे, एना पर आधारित आधारित घणी प्रकारना ध्यानों, कधाम्रित म स्वामी वकें ना घ्रंतों पर झूआ टो ए ध्हानी पर टरच पच्छी एक प्रकान हो यह सास्त्र ना वाक्यों पर ध्यान कोई शास्त्रणु वाक्य खो ρेख अवे स vaccination तो जे वाद आपने वदांतनी वाद करीहाती है केविरीदनी वाच्छे श्रवण, मनन, निदिध्यासन। माणीलियो वेधान्तनु एक वाक्य चे अहम भ्रह्मास्मी। तो पहला तो एने श्रवण कर लिदू अत्वा वाची लिदू अहम भ्रह्मास्मी हूँज भ्रह्माच्छू। पची मनन आनो आर्थ शो थेयो अहम ब्रह्मास में के विरीत है हूँ ब्रह्मा चुँ एनो आर्थ शो थेयो ओ हूँ ब्रह्मा चुँ एटले के हूँ के विरीत है ब्रह्मा चुँ ना ना हूँ शरीर चुँ ना शरीर ना शरीर नती हूँ तो कव चुँ ने के मारू शरीर आ आजे मन नति लाग्तू ने वर्थ खूं और मनन अलक्ठ चैनौ आज़े आज़े मारी बुद्धी बहर मारी गीछ, बुद्धी काम नति करती थे आतले मां नति तो मन नति रहरे चित्त रहराँ कार है आजे सलाओ में खूSo CHAด यह लगो एक ली तमय अहंकार नथी एवाज पाकी थे घली तों अंकार न थी तो नेती। नेती करता करदा तो यह अंध। सुरूब्राइब्रह्म जूerve, कि अनन्त sec अफार्ट लोकों ने लुखों ने कहाँ गा दुख माती एक मात्र छुट्वानों विकल्प छे आत्मति एक अठामाट करवा मागे जो ए समय यह लोकों नी यह समस्या चे समस्या नो समाधान थे जाए मान लो कोई ने यह जोतो है कि भई माने मारूती 1,000 नी माने तुम आत मते करीश बस ये ना सिवे मारे जीवन जेर छे मने करें ना थी जेर नो प्यालो पीलेश अन्य एज वक्ते ये लोटरी लागी जाने कि आ आ मारूती 1,000 आभी गे बस तरता जे जेर नो प्यालो त्यान दुख माती निवृतिनो विजो कोई उपाए त्यारे जड़तो नो थी एटला मते कहीं चे क्या अच्छा ठीक चे कदाच मर्वा थी आद दुख माती निवृति थाए जो के एथती नो थी कारण के आपड़ा सास्तर प्रमाने तो पुनरपी जनमां, पुनरपी मरणां अन कर्म नाफ़ल ना सिद्धान्त प्रमाण कर्म नुँफल तो मलवानु चे जह कर्मना फ़ल प्रमाण्या दुख मली रहोते हमा अब अजी वद्ह है दूख मेरा से आज आत्मत्यान करें पापनु दुख यह पाशा आफ ता ग्री पाश्यू अफनी मा फरी पाचू ईसदमा प हुँ अमर्थवा मागूछु आनंत सत् reallyommt ग्णान प्राप्त करूछु जेट हुपन ग्नान प्राप्त करूछो ते थि मने कोई पन जातनों संतोश नती मळतो आनंत ग्नान प्राप्त करवा चाहुछु अने आनन आनन थ कोई ने दुख ना अटिमा थी बहार काडो, तो माचली शू करशे, माचली पोताना एक पाणी मा जवानों प्रेत्न करशे, कि पानी और माचली एक बिजा साथे संकड़ा एला चे, ए पानै माचली नो सभावध चे पाणी मा रहवू, ए विजरीत गिवे आपने सभावध चे अखंड सचीदा आपने मुडुभुत सभाव चे आपड़े तेरे फापा मारी रहाची जे कहीं आपड़े क्रियाओ करे चे बद्धू पोता नी पानी तरफ जवानी अटले के अखंड सचीदानान तरफ जवानी माटे नी प्रक्रिया चे फक्त भूल एटली चे के आपड़े येने बाहिये पडार्तों मा जोई रहाची मोको कहां तु ढूंडे बंदे मैं तो तेरे पास में जे कबिर नी वाच्चे के खोजोगे तो अभी मिलूंगा पलभर की तलाश में आपड़े भूल क्या करे रहाची सचीदानन प्राप्त करवा माटे ज बद्धा प्रयत्न करे रहाची जे अचर गया कबि मैं तरहा अलिवी मिलुक्त करे रहाची लोका रहाची इन ऐलूको पण आनंद्प्राप्त करे रहाची अनुछ में अंदप्राप्त करो आकी मिलुकु रहाची तो परींतट आंंद बीद्धmoi शुड़े पर और पीड्रे माटे जोई ज बैडिमा रहाची कारण के मारो मुड़ुभुद सभावज अखंड सचीदानंद रूप छे औने मारे आनंत आनंद जोएशन और तो छे मारो सभावज आनंत आनंद नो जो नहों होए तो सुकरवा हूँ आनंत तरप जाओं एटले हूँ अहां ब्रह्मास्मी आ मनन थाई गयो हवे एना पसे निदिध्यासन तो अहां ब्रह्मास्मी नी जे वृत्ती चे ए वृत्ती पर वारम वार ए वृत्ती पर पताना मनने केंद्रित करू अने मन तेहां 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 अटकावी ना एकज वृत्ती तरफ केंद्रित करू एनू नाम निदिध्यासन तो सास्त वाक्यों पर शास्त्र जे वाक्यों छे एना परनू आवयान अथवा निदिध्यास्टं ये पन एक प्रकारनू ध्यान वेधान तसिध्धान परनू आधरी ध्यान एनी चर्चापण Joo態 पजी करेशों। जेम के शास्त्रों न ध्यान पर नी वात करीये तो गीता स्वामितुरियान अन्जी महराज ये शू करता गीतापर नो एक श्लोक ले लेता और आखो दिवस बस एकत 새로 पर नो ध्यान करता अखो दिवस ए सतत औने आविरित गीतापर ना स्लोकोनों ध्यान करी करी ने ए ना अंदर ने उंडो अर्थपन प्राप्त करता औने मन नी उच अवस्थाने प्राप्त करता ता विभीन प्रकार ना ध्यान बाउद धर्ममा जे मा आपने कहिऊ कि एक प्रकानु ध्यान कहिऊ चे एक प्रकानु ध्यान चे विटनेस साक्षी रुपे रहेवू आपने एक प्रकानु ध्यान पोता ने साक्षी रुपे रहेवू आपने एक प्रकानु ध्यान पोता ने साक्षी रुपे रहेवू ने जे विपश्यना, आजकल विपश्यना नी स्रीवीरों घणी लागेचे, ए जापान थी गोयनका जी लेजावेचे ने पंदर दस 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 शीवीर बधा आटेंड करेचे, अने घणा कहेचे कि हाँ अमाथी अमारे मननी एका ग्रता मणी छे, अने कई के माथी लाप थेचे, तो आ वर्ड़ेज़ पिक्चर स्वामी वेकाने कहेचे ग्नान युग माँ, बस जाने अपने एक फिल्म जोई रहाचे, फिल्म चाल दी रहाचे, एनी साले तामे तालत में थी करता, कोई पन ए अपने जारे देनन दिन जीवन माँ आपने जोता होईये, रस्ता पर जता होईये, अने कोई वेक्ति, विजा वेक्तिने मारे, तर्त च आपणे मोढामाथी चीस निकड़ी जाये चे, खुब दूख थाये चे, पन फिल्म मा गमे अटलू मारे आपने काई ततो नाथी, आपन जाए जाए ज़ाध फिल्म चे, तो ते या शाक्षी भाव आवी जाये चे, आ अउद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद्युद् के जो तमारे तत्काल काई फड़ जतु है तत्काल तमारे वहरागी नी भावना जोती होई अने तमारे आगल वधू होई तो एक रस्तो चे पन कठीन रस्तो चे पन जो करी शको तो बहुत सरस्पड मर से अने शुचे मृत्युपर ध्यान meditate on death भहंकर लागे चे पन चेवटे आ माकाली नी पुझा मृत्युपर नी ध्यान चे शीव तिया अचल थे ने बेठा चे न उपर माकाली एटले के काल उपर ए माहकाली नित्य करे चे काल एटले के जीवन मा सुख अने दुख जीवन अने मृत्युप आप बन्ने पासा चे आप बन्ने पासा ने स्विकारवु ए सरडवात न थी आपने सुख जोईये चे आपने फक्त जीवन जोईये चे पन आपने चाहिए के ना चाहिए जीवन साते मृत्युप एक सिक्क कर दो एकिvida ल्याका ना ब्या ने पासा रिवा शे जीवानिवसाते मिन्ध्य रुसाक्षान इसक्षा कथनल आत्यान्त साहसनों संचार थाए चे तो अरीनों कम्छे जाए चे अले पेद्था धरम अवर्फ प्रकारना ऑविभल्य प्रकारना मृत्य पर नूँ ध्यान, विद्धा अस्ता पर नूँ ध्यान, नरकंकालो पर नूँ ध्यान, वैरा गुद्धिपन करवा माटे, ग्नान अर्पवा माटे ध्यान, विजा जेन बुद्धिजम मा कोवान एनी प्रथा छे, कोवान एटले शू, के कोवान एक बहुँ विचितर की सथी प्रथाष्ट यमा गुरु एसाधकोने को कहिछए पढ़यकप्रका 95 ये वाक्य नो कोई अर्थora नतीて यु यह कि एक का थ नी धोनी यु कि चिंतन करे जाएचे, करे जाएचे, एवा मिनिंग्लेस वाक्तिय, एनो कोई अर्थ नह था तो एवा वाक्तिय कहीं कहीं देशे, अनके हवे आनो अपर चिंतन करे जाएचे, कल आको ना कल आको, दिवसो ना दिवसो, महिना ना महिना, एक हात नो, एक सूच भाई, एक हात नी ध्वनी एक हाथ नी ध्वनी चे अटलू बदू करी ले एक प्सक्राएं मास एक तम कंतालं नसे बैसार नों कोई नथी बस आसांशा नों कोई मिनिंग नथी एक भूतव कोई पूता में ना संसा ciao कारा थे विद आまず बहुता even कोई बढ़ा न नहीं हो अमर्ता तरफ लई जाए चे अने ध्यान तरफ लई जाए चे बीजी एक विदी चे सैजन विदी सैजन आतो जैजन एविदी के भी छे एपन एक विदी तरफ विदी एमासू के बस तामें बेशी जाओ बेशी जाओ जस्ट इटिंग विजु काई करवानू नहीं मनमा कोई पन वृत्ती उठवा दे वानि कोई पन जातने विचार उठवा दे वानि कोई पन विचार अनि केई हल्वानू काई नी और्फ आवे एक जविद्टी होँ जै कि हूं बेट आवी जो बस ए सिवा बीजी कोई वृत्ती नावा ना दियो सब्सक्राइबर यहां करते हैं। शभी तो ए घटनानू तमें चिंतनकों क्रोंके विद्यते गोवाड़ो आवे छे एनि गयावे ने ध्यान करवन कहें ध्यान माहता अने ध्यान झात्याब्ता पचे शर्चिक वे लोको आवे छे अने त्यारे पची मानमान एशला काने काड़े छे केटली बदी पीडा अने बदी पीडा सहन करे छे केटला दिवस्वस दियन्न न थी पेट मा पेट नामनी कोई वस्तुज न थी रही फक्त हाड का कंकाल थे गया छे आ महावेनु चित्रत में क्यार के जोई हो छे अने बदी प्रकान थी जयन धर्म प्रमाने गुणों न ध्यान जयर आपने के जो मारी लुद्ध ना गुणों पर ध्यान करूँ छे तो भगवान बुद्ध न आ गुणों पर ध्यान न आप घणा बदा उदानों छे मानिलो भगवान बुद्ध ने केवी वेदी द्रड इच्छा शक्ती हती तो ए घटना नू आपने स्मरन करी छे के घटना उपर मेडिटेट करवानू ध्यान करवानू अहां ए भगवान बुद्ध त्यां बोधी विर्ष्णी चे बेठा चे अन्याहं संकल्प करेो के ना बस हवे हूं जयां सुधी मने बोधी प्रापत नहीं था चाहं सुधी अजरेट बोधी प्रापत नहीं था त्यां सुधी हूं अही आजरेश भले मार आशां बद्धु सुखाई जये पॉनु छोड़ीष आई जातनों दुट संकल्प ता इमना संकल्प पर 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 नुद ध्यान अगटना और अपने ध्यान करी शकी अथ्वा भगवान बुद्ध नी केवी करून तो केवी रित जही रिया चे राजगीर मा थी अने तिया एक घेटाने लई जे रिया चे आणे लागे चा घेटाने अनुबलिदान करो अने पची राजा ने कहे चे जीव नीहत्या एक टली खराब चे अने पची राजा नू रिदे परिवर्तन थाये चे तो केवी बदी करूना के घेटाना जीवने बचाव माड़े थे ने पोताना जीवने देवा माटे तैयार आधी जातनी घटना नू ध्यान करवाती भगवान बुद्धन नहीं करूना एनू ध्यान थाई जाये चे तो आ बदू चे गून ध्यान श्री रामकृष्ण देव केटलो बदो त्याग केवो त्याग पईसाना यो त्याग ये धातुन श्पर्स थतो नती अने पची नरेनात ने आपर विश्वास पथारी नीचे सिक्को संतली दिया चे परने खरे खर रामकृष्ण बेसा चे जाने विची नू डंख लागे चे ता बदी घटनाओन स्मरण करवाती ए श्री रामकृष्ण देवनों त्याग नों महीमा एमनी त्याग नी वृत्ति केवी हती प्रिश्ण भगवान नी भक गुण ध्यान करवा माटे केटलाक स्तोत्रों, केटलाक गीतों, केटलाक भजिनों पनापड़ा माटे खुब उप्योगी निवले चे ए विज रिते रूप ध्यान चे स्वरूप ध्यान चे तो पहला रूप ध्यान पची गुण ध्यान और एना पची आवे चे स्वरूप तो मोटा भागना लोको माटे रूप ध्यान ए अत्यंत उपियोगी छे रामकिष्ण मठ मिशन मां जिम में कही हूँ के ध्यान नी वधारे प्रक्रिया शिक्वी हो तो अहीं आ तो गुरू पासे थी शिक्वी पड़े पोत्पता ना गुरू पासे थी तो तमारा क्या इस्ट देवता तमारा कोंड रेशे तो एनू चैन गुरूए करू जोहीए तमारा गुरूज तमारा माट चैन करी देश Okay चैन करी शको तो सारू पंण साजी सार्वा मां सारू चे कि ध्याननी प्रक्रिया आतो आतो अपकने उपर छल्ली वाटों करी चो till ध्यानना प्रथम सुप पासे थी आ ध्याननों माझ मेलवो और गुरू तमारा माँटे नक्啊 कड़ि दे शे तमारा ध्याननों प्रत् linguistic विशेशू रहेशे इस्टे देवता तमारा बंसे अने जो पोते आपने करवा जाईए तो क्यारेक क्यारेक आपने पोते समझी शकता न थी कि मारा माटे कोण इस्ट देवतारेश जिम के सामी शारदा नंजी शरत महराज सरत महराजे रामकृष्ण देवपासते एक वारता सामड़ी गनेश भगवनी वारता इक विरते गनेश ए माँ पार्वती तेया अंदर कामकाजमा छे और गनेश नानू बाळक त्यारे बाळक अवस्थामा आने यमिने एक मिन्दिने जो एक बिलाडी ने जोई और बस बिला माणी पीट पर दाग पढ़ों पे लोई निकली दो क्याम है तुम ने कंimalma दो बेटा ते मारे दो मामने कोई देस नहीं होतो तुम ने आतलो फ्रेम करुछो मोचिलимо 5400 शीं सब्साथ मिअ क्या रो बार्लों मारिए मां पार्वती जी कह सी कि मां अवह मementeуш करो वास हो अगमें करके 52 में ख़ा जरुक अपने अपनों हिंची किर मुआ राएक भाहति सो रहत वकी बिद्वरνα primary कौने करें अब में युद हाँ सीवर्ण मपश्मिपलिद युद युद नाद मां ने बने शक्ति पुजब युद्धि बंगाडी युद्धि माहँ लगए चेज़ई कि लेक ने दरेक नारी ना आविर्भावनी अनुभूती थेए जगन माता ने समर्पित पहुची गया था स्तिति मान रामकृष्ण पहुची गया था दिवड़ेक चाल। है तो दरेक दरेक माम एज माँ छे, अने येनी बिजी पन वार्ता से के एक वार एक कार्थिके अने गणेश बंदेमा होड थे, कोण समस्त विश्वनी परिक्रमा करी दे शे, अने कार्थिक पतान वहान उपर बेसी जोड़ी दोड़े आ, गणेश जी कैं नहीं, माँ पार्वतीनी प्रदक्षिना करी NBC घा ना वकत पचि कार्फिकाविने जु में और उंथ आ टला जुर्त आए आखा वीष्व नी प्रदक्षिना क करलेधी के विरत बनिशकेद नहीं तो आ वार्ता सामणी ने सार्दान जी महारा ने गनेश तरब खुब ए थाई गयो। तो एमने एक वार वाजचीत मा कहिऊ रामकृष्ण देवने महारा इस्टी देवता तो गनेश भगवान चे। रामकृष्ण तरब तो गनेश भगवान चे। ना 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 तारा इस्टी द आपना माटे कोण इस्ट देवता हशे कारण के इस्ट देवताना चयन मा एक वधू वात आवशक छे के जे इस्ट देवतानु ध्यान करवा साधक मागे छे ए इस्ट देवताना थोड़ा कंश एमा होवा जोई तो जेलोको विश्ण ना आंस्तती जन्मया छे रामकृष्ण तो कोण के आंस्ती जन्मया चे कि विडिते खवर पड़े तो गुरु पोतानी ए अध्यातनिक शक्ति द्वारा ए समझी शके छे कि कोणा माटे कोण इस्ट देवता रह से हवे मानीलियो एवा गुरु तो मलवा मुस्केल चे नथी मलता त्यारे सुन टेंपरेडी सुकर उ केरकर मि pretty शको चे करीजार मोटा भावना साधोको माटे रूपध्यान और गुण ध्यान अजु फण हमलु खुझ आ बने खुब शाहय रूप नीवडे चायानागे ये वदु सायरूप निवड़ा चे तो कोई पन महापुरुष कोई पन देवी देवता जे तमने गमता एने इस्ट देवता तरीके लई सको चो मानिलव, ये कोई पन देविदेवतां न सी गम्ता, कोई देविदेवता मा माने विशेश रस नती, तो ठीक छे, कोई महापुरुश ये न ति तमे प्रभावुतो, ये ना लिलाल 0 परनू चिंतन, ये ना जीवन परनू चिंतन एपलक प्रकानू ध्यांचे, और ये ना करवी के बेचार अपड़े कागड़े ले लिधाने मनाखवा के डाइस नाखवी ना एना करता वधरे छे के थोड़ा थोड़ा दिव से बध्यानू चीनतन करवानू एक्सपेरिमेंटल बेसिस उपर अच्छा तमने गनेश पन सारा लागे छे शिव जी पन सारा लागे छे तमने देवी पन सारा लागे छे त्रणे पर बेवे दिवस ध्यान करूँ पांच पर दिवस ध्यान करूँ कारूँ अने पन मनमा यह लाखवानू कि बध्धा देवी देवता नू असलमा एक जिश्वर विभिन देवी देवता उरुपे प्रगड़ थे आचे तो आ लोको अने पर ध्यान करी जीमा वजार मन लागतो है एने आपड़े प्राइमा फेसी एक्स्पेर्मेंटल बेसिस पर चूज करी शक्ये छे आने एना पछी गुरु देव जे कहे ए इस्टे देवता ना पर शिवकार कहे छे जहां सुधी गुरु नथी मल्या त्यां सुधी ने आ टेंप्रेरी रेंजमेंट आ कायमी धुरु ने उनुणी त्यां सुधी आपड़े आप्रकार ने व्यवस्था करी शक्ये इस्टे देवता ने चेन माटे थे इने